हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे Big Bash League के नेक्स्ट मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा Brisbane Heat और Sydney Sixers के बीच में। तो यहाँ पे बिग न्यूज़ आ चुकी है, बड़े प्लेयर्स जो है हीट्स को ज्वाइन कर चुके हैं, जिसमें मार्नुस लैबुशैगने ये हैं सबसे बड़े प्लेयर इस मैच के, और जिसकी वजह से जो है अब थोड़ा सा जो बैलेंस टीम दिखने लगी है, जो Brisbane Heat की टीम एक आप अभी तक देख रहे थे कि थोड़ा सा कोलाप्स हो रहा था बैटिंग में, बॉलिंग में भी उतना दम नहीं था। तो लाबुशैगने के आने की वजह से बैटिंग के अलावा बॉलिंग भी मजबूत होगी। मैं आपको सारे स्टैट्स इनके बताने वाला हूँ जो हेल्प करेंगे Brisbane Heat को इस मैच में टक्कर देने के Sydney Sixers को, वरना सिडनी Sydney Sixers जो है वो एक वन साइडेड टीम हो रही थी और लाबुशैगने के आने की वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। ठीक है, इसके अलावा मैं आपको यहाँ पे प्लेयर बैटल बताऊंगा, दोनों ही टीमों के क्या कुछ प्लेयर बैटल बन रहे हैं और प्लेयर्स के परफॉर्मेंस वगैरह आपसे शेयर करूंगा। फिर हम Dream11 Vision11 की टीम बनाएंगे। तो जल्दी से चलते हैं स्टैट्स पे और देख लेते हैं स्टैट्स। सो गाइस, स्टैट्स देख लेते हैं। हीट्स वर्सेस सिक्सर्स का ये रीशेड्यूल्ड मुकाबला है, जो कि छत्तीसवां मुकाबला यहाँ पे होना था, हो नहीं पाया था, इसलिए रीशेड्यूल करा गया इसको और अब ये मुकाबला खेला जाएगा। तो रीशेड्यूल्ड मैच है, थर्टी सिक्स मैच था ये Big Bash League का, जो हो नहीं पाया था, जो अब होगा। ये दो हफ्ते पहले होना चाहिए था। हीट वर्सेस सिक्सर्स का ये मैच जो है ये गब्बा ब्रिस्बेन में खेला जाएगा। डेट टाइम की बात करें तो नाइनटीन जनवरी seven thirty five A M match खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें, the track at Gabba has plenty to offer for batters, the team batting first could eye a target of excess two hundred runs और क्विक बॉलर्स को भी यहाँ पे काफ़ी मदद मिलती है। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो तेईस परसेंट चांस रहेगा बारिश का, थोड़ा सा चांस ज़्यादा है, तो क्लाउड होंगे, ह्यूमिडिटी होगी, तो पेसर्स और भी अच्छा करेंगे। टॉप प्लेयर्स की बात करें इस वेन्यू पे जो पिछले दो साल में कुछ निकल के आए हैं, तो उसमें जॉस फिलिपी आते हैं, दो मैच इन्होंने खेले हैं, पचास रन प्रति मैच के हिसाब से परफॉर्मेंस इस वेन्यू पे दी है। जेम्स विंस दो मैच में पैंतीस रन प्रति मैच के हिसाब से परफॉर्मेंस है। लिन की इक्कीस रन प्रति मैच के हिसाब से परफॉर्मेंस, जॉर्डन सिल्क इक्कीस रन प्रति मैच, जिमी पियर्सन उन्नीस रन प्रति मैच और सैम हेजलेट पंद्रह रन प्रति मैच के आस आसपास। और बॉलर्स की बात करें तो मार्क स्टिकेट ने दो विकेट पर मैच यहाँ पे निकाले हैं इसी सेम वेन्यू पे। बेन ड्वार्सियस ने भी दो विकेट पर मैच निकाले हैं। डैन क्रिश्चियन ने दो विकेट पर मैच निकाले हैं, हालांकि एक ही मैच खेला इस वेन्यू पे। Jay Bird one point five wickets per match, M Rahman one point one wickets per match और X Bartlett one point one wickets per match. Economy भी यहाँ पे देख सकते हैं, जे बर्ड की काफ़ी अच्छी रही है उन मैचेस में और इसके अलावा एम रहमान की भी काफ़ी अच्छी रही है। टोटल मैचेस की बात करें जो इस वेन्यू पे खेले गए तो इंटरनेशनल छोड़ दीजिए, डोमेस्टिक पे आ जाइए। डोमेस्टिक में देखिए 49 मैचेस खेले गए हैं, 22 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट ने, 26 जीते हैं बैटिंग सेकंड ने, तो ऑलमोस्ट इक्वल है, ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। एवरेज स्कोरिंग की बात करें तो 164 एक एवरेज स्कोर होता है यहाँ पे फर्स्ट बैटिंग का। हाईएस्ट टोटल यहाँ पे Brisbane Heat का 209 है और लोएस्ट टोटल भी Brisbane Heat का 109 है।
स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो मोस्ट ऑफ द मैचेस में स्कोरिंग बिलो 150 हुई है। देख सकते हैं 15 मुकाबलों में 150 से नीचे गया है, 150 से 170 12 बार बना है, 170 से 190 के आसपास 12 बार बना है और 190 10 बार क्रॉस हुआ है। तो रेयरली 190 क्रॉस होता है, बट दोनों टीमें अब कैपेबल हैं, दोनों टीमों के पास काफ़ी ज़बरदस्त प्लेइंग इलेवन है, तो दोनों की दोनों टीमें इस मैच में अच्छा इंपैक्ट डाल सकती हैं। अब बात करते हैं आखिरी मैचेस की जो इस वेन्यू पे खेले गए, तो आखिरी पाँच मैच कैसे हुए उन पर नज़र डाल लेते हैं। लास्ट मुकाबला जो था वो उसमें एडिलेड स्ट्राइकर्स ने एक सौ इकसठ बनाया था। इसके अलावा Brisbane Heat जो थी नब्बे पे ऑल आउट हो गई थी। तो हीट का परफॉर्मेंस आखिरी मैच इस वेन्यू पे बहुत ख़राब था। वहीं हम हीट का एक और मैच देखते हैं, लास्ट सेकंड मुकाबला जो अभी खेला गया रिसेंटली हीट और होबर्ट्स के बीच में 144 बनाया था हीट ने और उसको चेस डाउन कर लिया था होबर्ट की टीम ने। अगेन Brisbane Heat एक और मैच यहाँ पे हारी। इसके पहले एक मैच हुआ था मेलबोर्न स्टार्स और Brisbane Heat का, जिसको अगेन स्टार्स ने जीता और ब्रिस्बेन फिर से एक मैच हारी। तो आप देख रहे हैं ब्रिस्बेन, ब्रिस्बेन जो है वो यहाँ पे लगातार मैचेस हार रही है और लगभग हर मैच हारा है। पिछले चार मैचेस में तो इन्होंने जीत देखी ही नहीं है। उसके पहले एक दो हज़ार, उनतीस जनवरी 2021 में एक मैच जीता था जिसको एक साल हो गया है। और इस साल अगर आप बात करें तो दिसंबर से लेकर जनवरी तक सारे मैचेस Brisbane Heat की टीम जो है हारी ही है इस वेन्यू पे। स्टैट देख लीजिए। बात करते हैं पॉइंट्स टेबल की। पॉइंट्स टेबल में सिडनी सिक्सर्स ने तेरह मैचेस में से आठ जीते हैं, वहीं Brisbane Heat ने तेरह में से मात्र तीन मैचेस जीते हैं। बट मार्नस लैबुशेन आ चुके हैं तो अब जो है थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग हीट की टीम दिखेगी। हेड टू हेड स्टैट्स की बात करें तो आपस में पंद्रह मैच खेले, सिक्सर्स ने बारह जीते और हीट सिर्फ तीन जीत पाई हेड टू हेड में। बैटिंग फर्स्ट करते हुए सिक्सर्स ने दो जीते हैं और हीट ने दो जीते हैं। थोड़ा सा बैटिंग फर्स्ट में हीट की टीम अच्छा कर सकती है, बैटिंग सेकंड में तो चांस बहुत कम रहेगा। बैटिंग सेकंड में आमतौर पे सिक्सर्स ज़्यादा बेटर करती है, दस मुकाबले जीते हैं बैटिंग सेकंड करते हुए, वहीं एक मैच जीता है हीट्स ने बैटिंग सेकंड करते हुए। तो आप समझ सकते हैं कितना ज़्यादा अंतर है। आखिरी पाँच हेड टू हेड मुकाबलों में तीन सिक्सर्स की टीम जीती है, दो हीट की टीम जीती है। आखिरी पांच हेड टू हेड मुकाबले भी आप देख लीजिए कितना क्या स्कोर होता है जब ये टीमें आपस में भिड़ती हैं। लास्ट मैच उनतीस दिसंबर 2021 के इक्कीस में इनके बीच में हुआ था, जिसमें हीट ने 105 बनाया था और चेज डाउन कर लिया था सिडनी सिक्सर्स ने उसको और दो विकेट से मैच को जीत लिया था। इसके पहले 10 जनवरी 2021 यानी कि एक साल पहले मुकाबला खेला गया, जिसमें सिक्सर्स ने 152 बनाया और ब्रिस्बेन जो है 148 पे ऑल आउट हो गई थी। तो आप देख सकते हैं आखिरी दो मुकाबले जो है वो सिक्सर्स की टीम जीती है। ब्रिस्बेन की टीम एक मैच जीती थी एक साल पहले छः रन से बस। इसके बाद हम नीचे चलते हैं, रीसेंट फॉर्म देखते हैं। रिसेंट फॉर्म में ब्रिस्बेन की टीम आखिरी पाँच में से पाँचों मैच हारी है और सिडनी सिक्सर्स आखिरी पाँच में से दो मैच को जीती है। तो सिक्सर्स ऑन पेपर ज़्यादा मजबूत टीम समझ में आ रही है। हेड टू हेड मैचेस भी इनके फेवर में, रिसेंट मैचेस भी इनके फेवर में। अगर हम बात करें इनके टीम परफॉर्मेंस की तो ये कुछ स्कोर्स हैं जो इन टीमों के सामने Brisbane Heat ने बनाए हैं इस साल और बैटिंग फर्स्ट बैटिंग सेकंड करते हुए सब कुछ लिखा हुआ है। तो मोस्टली आप देखेंगे पिछले पाँच मैच में हाईएस्ट जो Brisbane Heat बना पाई वो 155 बना पाई है और लोएस्ट जो है इनका गया है वो 90 का गया है आखिरी पाँच मुकाबलों में। वहीं सिक्सर्स की तरफ नज़र डालें तो सिक्सर्स के आखिरी पाँच मुकाबलों में हाईएस्ट जो है वो 197 गया है और लोएस्ट जो है वो 150 गया है। तो ओवरऑल सिक्सर्स की टीम जो है वो ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंसेस दे रही है लगातार रिसेंटली अगर आप देखें तो, जिसमें से दो मैचेस इन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए जीते हैं। तो बैटिंग फर्स्ट करते हुए सिक्सर्स बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है। साथ ही साथ अगर आप हेड टू हेड स्टैट देखें ब्रिस्बेन से तो भैया बॉलिंग फर्स्ट करते हुए भी जीती है, यानी बैटिंग सेकंड करते हुए भी ज़्यादा मैचेस इनके फेवर में है। प्लेयर बैटल को थोड़ा सा देख लेते हैं ध्यान से, प्लेयर बैटल काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे हक्स और स्टिकेट की। डैनियल हक्स वर्सेस टिकट को देखें तो इकतालीस गेंदों में अड़तीस रन है और तीन बार विकेट लिए, तो बहुत हद तक चांस है टिकट जो है वो हक्स का फिर से विकेट ले सकते हैं क्योंकि प्लेयर बैटल बहुत ज़्यादा तगड़ा है। स्वेप्सन को हेनरिक्स ने काफ़ी पिटाई लगाई है, यहाँ पे देख सकते हैं तीस बॉलों में अड़तालीस रन है और एक भी बार स्वेप्सन हेनरिकेस का विकेट नहीं ले पाए हैं। इसके अलावा नेसर की हक्स ने बहुत पिटाई लगाई है, पच्चीस गेंदों में सैंतीस रन बनाए और एक भी बार नेसर हक्स का विकेट नहीं ले पाए। स्वेप्सन ने भी आप देखिए हक्स का विकेट लिया है, तेईस गेंदों में मात्र उन्नीस रन है और एक विकेट लिया हुआ है, ठीक है। विल्डरमत ने भी हक्स का विकेट लिया है, तो हक्स की प्लेयर बैटल सबसे फंस रही है। यहाँ पे देखिए कूपर वगैरह के सामने भी रन्स नहीं कर पा रहे हैं, रहमान के सामने भी परेशान हो रहे हैं, तो ये प्लेयर को लेना थोड़ा सा आपके लिए रिस्की हो सकता है। हक्स के हक्स के प्लेयर बैटल बहुत ज़्यादा है, तो थोड़ा सा इसको अवॉइड करिए लेने के लिए, ठीक है। इसके अलावा आप देखिए सिल्क का प्लेयर बैटल विल्डरमत, स्वेप्सन और रहमान से, जिसमें स्वेप्सन से अठारह गेंदों में तेईस रन बनाकर एक विकेट है और विल्डरमत से इक्कीस बॉल में इक्कीस रन एक विकेट है, तो सिल्क को भी थोड़ी सी दिक्कतें होंगी। इसके बाद हम बात करते हैं हीट वर्सेस सिक्सर्स की। हीट वर्सेस सिक्सर्स में देखिए किससे किसको प्रॉब्लम है, क्रिस लिन और स्टीव ओकीफ छत्तीस गेंदों में पच्चीस रन बना पाए सिर्फ और एक बार आउट हुए। सीन एबॉट के सामने क्रिस लिन को देखें तो काफ़ी बढ़िया खेले हैं, तैंतीस गेंदों में बहत्तर रन है और दो बार आउट हुए हैं। बेन ड्वार्शुइस के सामने पियर्सन बहुत ही कमज़ोर हो जाते हैं, पैंतीस गेंदों में बावन रन जरूर बनाए बट तीन बार अपना विकेट भी दिया है। यहाँ पे पियर्सन वर्सेस एबॉट भी देखेंगे तो बाईस गेंदों में अट्ठाईस रन जरूर बनाए बट तीन बार अपना विकेट दिया है। तो पियर्सन का प्लेयर बैटल ड्वार्शुइस से बहुत तगड़ा है और सीन एबॉट से भी, दोनों ही काफ़ी बढ़िया फॉर्म में है। साथ ही साथ लिन वाला देखिए, लिन का जो बर्ड से है, बर्ड के सामने लिन अच्छा खेल रहा है, छब्बीस गेंदों में अड़तीस रन है और शून्य विकेटें हैं। इसके अलावा कूपर भी बर्ड के सामने अच्छा खेल रहा है, तेईस गेंदों में बत्तीस रन है, एक बार अपना विकेट दिया है। नीचे आप देख सकते हैं ब्रायंट की प्लेयर बैटल जो है स्टीव ओकीफ से और बर्ड से, जिसमें दोनों ही प्लेयर बैटल्स में रन्स काफ़ी बनाए हैं ब्रायंट ने और एक एक बार अपनी विकेट भी दी है। इसके बाद नीचे पियर्सन का एक और प्लेयर बैटल निकल के आता है बर्ड के साथ। देखिए पियर्सन का एबॉट से भी निकला था, पियर्सन का ड्वार्शियस से भी निकला था और सबको दो दो तीन तीन विकेटें ये बंदा दे के गया है। तो अगर ओपन ओपन कर गया तो भी पियर्सन के चलने के चांस बहुत कम होंगे, क्योंकि आपको पता है शुरुआत में यही लोग बॉलिंग करते हैं, खास करके बर्ड। इसके बाद आप नीचे देख सकते हैं यहाँ पर भी कुछ प्लेयर बैटल हैं, जैसे क्रिस लिन वर्सेस ड्वार्शियस है, इक्कीस गेंदों में सत्ताईस रन एक विकेट है। स्टीव ओकीफ वर्सेस कूपर है, अठारह गेंदों में बीस रन एक विकेट है। और टॉम कुर्रन वर्सेस पियर्सन है, सत्रह गेंदों में बारह रन एक विकेट है। और टॉम कूपर वर्सेस एबॉट है, इक्कीस गेंदों में अड़तीस रन एक विकेट है। तो थोड़ा सा इनको ध्यान से देख लीजिएगा, प्लेयर बैटल काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं कभी कभी मैचेस में।
नीचे चलते हैं, बात करते हैं टॉप फाइव रन स्कोरर्स की जो हीट वर्सेस सिक्सर्स मैच में हमेशा निकल के आते हैं। तो इसमें क्रिस लिन है, बारह मैचेस में तीन सौ तीन रन है, एवरेज पच्चीस के आसपास का है, तो इनसे इतना एक्सपेक्टेशन आप कर सकते हैं। फिलिपी से आप तीस के आसपास की एवरेज की एक्सपेक्टेशन कर सकते हैं, हेनरिक से पच्चीस की और हक से पच्चीस की। हालांकि हक्स के काफ़ी प्लेयर बैटल हैं तो चलने के चांस बहुत कम होंगे। टॉप फाइव विकेट टेकर्स की बात करें, जब हीट्स और सिक्सर्स आपस में भिड़ती है तो कौन से वो प्लेयर्स हैं जो इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ से आपको एक ग्रैंड लीग प्लेयर मिल रहा है सीन अबॉट। आठ मैच में इस बंदे ने चौबीस विकेट निकाली हैं, यानी कि हर मैच ये देखा जाए तो तीन विकेट लेके जाता है अपोजिशन के, और स्ट्राइक रेट भी इसका बहुत कम है 8.29, यानी कि तकरीबन 8.29 बॉल्स ये करा दे अपोजिशन टीम को तो एक विकेट इसके खाते में आ जाता है। स्टैट्स तो यही बोल रहे हैं, तो इसके कल चलने के चांसेस बहुत हैवी रहेंगे, खास करके फर्स्ट बॉलिंग के केस में। बेन ड्वार्शिस ने दस मैच में दस विकेटें निकाली हैं, एम स्टिकेट ने सात मैच में नौ विकेटें निकाली हैं, मुजीब ने छः में छः निकाली हैं, स्टीव ओकीफ ने आठ में छः निकाली। थोड़ा सा कीफ का रिकॉर्ड खराब है, बाकी सबसे बढ़िया बेहतरीन रिकॉर्ड जो निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है सीन अबॉट का और फिर मार्क स्टिकेट का। दोनों ही अपनी टीम के मेन डेथ गेंदबाज होते हैं और जिसमें से सीन अबॉट का तो बहुत ही तगड़ा रिकॉर्ड है, तो ध्यान दीजिएगा इस बात पर। प्लेयर परफॉर्मेंस की बात करते हैं, सिक्सर्स की तरफ से जैक एडवर्ड्स ओपन करेंगे फिलिपी के साथ, नंबर तीन पे मोजिस हेनरिक्स, नंबर चार पे डैन क्रिश्चियन एक्सपेक्टेड है। परफॉर्मेंस वाइज देखें तो एडवर्ड्स के जो हेड टू हेड रिकॉर्ड है वो उतने अच्छे नहीं है और उतने रिलायबल भी नहीं है। ग्रैंड लीग में ट्राई करना हो तो करिएगा, Small League में मैं इनको नहीं लेता हूँ। जॉस फिलिपी की बात करें तो रिसेंट परफॉर्मेंस ठीक है, बाकी प्लस के मुकाबले तो फिर भी थोड़ा सा बेटर कर रहे हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड ठीक ठाक है, बहुत अच्छा नहीं है। लास्ट दो मैचेस भी खराब है ब्रिस्बेन के खिलाफ, बट बीच में अड़तालीस बावन रन की इनिंग्स खेली थी, तो बड़े प्लेयर हैं, कभी भी अच्छा चल सकते हैं। इसके बाद हेनरिक एक्स की बात करें, लास्ट मैच अच्छा नहीं गया, बट उसके पहले लगातार 40 प्लस की दो मैच में स्कोरिंग थी और हेड टू हेड में दो फिफ्टी प्लस के स्कोर्स हैं पिछले चार छः मुकाबलों में, तो हेनरिक्स भी आपके लिए थोड़े से इंपॉर्टेंट तो रहेंगे। फिर क्रिश्चियन आ जाते हैं, दो तीन ओवर बॉलिंग कर लेते हैं, इनका थोड़ा डिसाइडेड नहीं रहता, कभी भी दो तीन ओवर बॉलिंग कर सकते हैं, साथ ही साथ बैटिंग में खुद को प्रमोशन दे रहे हैं तो बैटिंग भी अच्छी कर लेते हैं, तो आप लेके चलिएगा इनको, कभी भी आपकी टीम बिगाड़ सकते हैं, वरना बैटिंग या बॉलिंग दोनों से परफॉर्म कर सकते हैं। सबसे बड़ी बात है कभी-कभी बैटिंग में सत्तर सत्तर रन लगा देते हैं और बॉलिंग में तीन तीन चार चार विकेटें ले जाते हैं, तो ऐसे प्लेयर को आपको मेरे हिसाब से छोड़ना नहीं चाहिए, वरना ये आपकी टीम एकदम से बर्बाद कर सकता है। ये इसके कुछ head to head batting stat है और head to head bowling stat है अपोजिशन टीम के खिलाफ। इसके बाद नंबर पाँच पे हक्स आ सकते हैं। हेड टू हेड रिकॉर्ड बहुत ज़्यादा खराब है हक्स का और बहुत ज़्यादा प्लेयर बैटल अभी हमने ऊपर देखे भी थे। रिसेंट परफॉर्मेंस भी कुछ खास नहीं है, मोस्ट ऑफ द मैचेस में इस सीजन फ्लॉप ही गए हैं। इसके बाद जस्टिन अवांडो आते, लास्ट मैच में बेहतरीन बावन रन की इनिंग खेली थी इन्होंने, उसके पहले तेईस रन है, छः रन है, छः रन है, आठ रन है। अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट टाइम जब इन्होंने फेस करा तब तीस रन बनाए थे। ये आपके लिए ग्रैंड लीग के लिए काफ़ी बढ़िया पंट पिक हो सकते हैं, बट Small League में अगेन नेगलेक्ट ही करिएगा। सीन अवार्ड थोड़ा आपको बैटिंग बैकअप दे सकते हैं और बॉलिंग रिकॉर्ड्स तो इनके बहुत ही शानदार है। लास्ट दो मैचेस से कोई विकेट जरूर नहीं है, बट अगर आप इनकी हेड टू हेड रिकॉर्ड्स पर नजर डालें तो इस बंदे ने इस टीम के खिलाफ आई थिंक सबसे बढ़िया परफॉर्म किया है बिग बैश वगैरह में। ये देखिए परफॉर्मेंस, लगभग हर मैच में दो तीन चार विकेट इस टाइप से विकेट निकाली है सीन अबॉट ने, तो ये प्लेयर आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
फिर हेडन केर आते हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ा है, पिछले सात आठ मुकाबलों से एक ही मैच में विकेट विकेटलेस नहीं गए, लगभग आठ से नौ मुकाबले ऐसे हो गए कि केर को हर बार विकेट मिली जाती है। आखिरी बार भी जब अपोजिशन के खिलाफ खेले थे तब दो विकेट निकाली थी। बेन ड्वार्शुइस की बात करें, ये भी काफ़ी तगड़े फॉर्म में, लास्ट चार मैचेस से ये भी बहुत पावरफुल है और हेड टू हेड में भी आखिरी तीन मैचेस से लगातार दो दो विकेटें लेके जा रहे हैं, इंपॉर्टेंट होंगे। फिर जैक्सन बर्ड आते हैं, रिसेंट परफॉर्मेंस देखें तो लास्ट दो मैचेस से विकेटलेस गए हैं, but head to head record इनका भी लास्ट तीन मैचेस से काफ़ी बढ़िया है। नेथन लियोन इस मैच में एंट्री करेंगे, right arm off break bowler, चौवन इनिंग चवालीस इनिंग में फिफ्टी फोर विकेटें इनके नाम पे, आखिरी पांच मैच में चार बार विकेटें मिली हैं और अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट तीन मैच में हर बार विकेट मिली, एक बार चार विकेट भी निकाली थी। काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे खास करके सेकंड बॉलिंग के केस में। बेंचमैन के पास स्टीव ओकीफ हैं, टॉड मर्फी हैं, लियोड पोपे हैं, मिकी एडवर्ड्स, जॉर्डन सिल्क हैं और लॉरेंस नील स्मिथ है। अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है तो स्टैट्स देख लीजिएगा, चाहे तो वीडियो पॉज के देख लीजिए, पॉज करके देख लीजिए, या फिर हमारी Fantasy Xpress dot com site पर विजिट करके भी देख सकते हैं। इसके बाद हम चलते हैं Brisbane Heat की तरफ। Brisbane Heat की तरफ अगर हम देखें तो इसमें काफ़ी अनकंसिस्टेंट प्लेयर है, जैसे मैक्स ब्रायंट है, आखिरी मैच में इन्होंने बिग बैश का सबसे बढ़िया स्कोर लगाया अपना, इक्यावन इनका एक हाईएस्ट स्कोर है बिग इस बिग बैश का, सो काफ़ी बढ़िया खेले, बट भाई ये कंसिस्टेंसी नहीं है। ये देखिए आखिरी चार मैच बहुत ख़राब थे, बस लास्ट मैच में 81 लगाया है, तो इनसे आप उतना एक्सपेक्ट नहीं कर सकते। हेड टू हेड में भी देखें तो मोस्ट ऑफ द मैचेस में स्कोरिंग इनकी काफ़ी कम रहती है, तो इनको मैं उतना सजेस्ट नहीं करता हूँ, बट ले लीजिए अगर आप लेना चाहते हैं तो। क्रिस लिन की वहीं हम बात करें तो इनका तीस का बैटिंग एवरेज है, एक्सपीरियंस काफ़ी है इनके पास, इसलिए हम इनको थोड़ा सा प्रेफर करते हैं। हालांकि इनका भी फॉर्म इस सीजन उतना अच्छा चला नहीं है। हेड टू हेड में देखेंगे तो लगभग हर दूसरे मैच में एक फिफ्टी प्लस का स्कोर दिखेगा, इसलिए थोड़े से इंपॉर्टेंट है। फिर आते हैं मार्नुस लैबुशेन, ये है आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्योंकि बैटिंग एवरेज देखिए थर्टी वन का है और बीस इनिंग में बीस विकेटें भी निकाली हैं, तो बैटिंग तो सॉलिड करते ही हैं, टेस्ट क्रिकेट में तो उनका नाम चलता है, साथ ही साथ बॉलिंग भी बहुत गजब की करते हैं। अगर आप इनका लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला देखें तो सेवेंटी एट लगाया था और दो विकेटें निकाली थी, यानी मैच विनिंग प्लेयर है और कभी भी मैन ऑफ द मैच भी बन सकता है। कप्तान वाइस कप्तान की इस मैच में सबसे बढ़िया ऑप्शन होगी। नंबर तीन पे आमतौर पे खेलते हैं, तो अगर खेले तो नंबर तीन पे ही इनको बैटिंग करने आना चाहिए, प्लस स्पिन के तीन से चार ओवर तक बॉलिंग कर सकते हैं। इसके बाद बेन डकेट आते हैं, विकेट कीपर बैट्समैन है, तीस का बैटिंग एवरेज है, रिसेंट परफॉर्मेंसेस ठीक है टीम के लिए, अपोजिशन टीम के खिलाफ लास्ट मैच में इक्कीस लगाया था। फिर सैम हेजेट आते हैं, लेफ्टी बैट्समैन, अठारह का बैटिंग एवरेज बनता है, रिसेंट फॉर्म थोड़ा सा इनका खराब चला गया, शुरुआत काफ़ी बढ़िया करी थी टूर्नामेंट में, बट पिछले चार छः मैच से बहुत स्ट्रगल कर रहे हैं। अपोजिशन टीम के खिलाफ भी कोई बड़ा रिकॉर्ड नहीं है, पिछले छः सात मुकाबलों में मैक्सिमम से मैक्सिमम सत्रह रन बना पाए, तो ये चीज़ हमें नोटिस करनी चाहिए कि हेजेट जो है प्लेयर काफ़ी अच्छा है, बट फॉर्म इसका जो है सही नहीं है और हेड टू हेड रिकॉर्ड भी सही नहीं है। फिर जिमी पियर्सन आते हैं, काफ़ी प्लेयर बैटल आपने इनके देखे थे तो इनको तो लेने का मतलब ही नहीं है, हेड टू हेड रिकॉर्ड खराब ही है और रिसेंट फॉर्म भी बहुत खराब है, बहुत नीचे भी बैट करने आते हैं, विकेट कीपर बैट्समैन है। फिर आते हैं जेम्स बाजली, बैटिंग बैकअप दे सकते हैं और बॉलिंग में अगर बात करें तो परफॉर्मेंस अच्छा रहता है इनका और डेथ ओवर्स में भी गेंदबाजी कर लेते हैं। रिसेंट टाइम में परफॉर्मेंस देखें तो लास्ट दो तीन मैच से उतना अच्छा नहीं कर पा रहे, अपोजिशन टीम के खिलाफ अच्छा रिकॉर्ड है। फिर नेसर आते हैं, राइट आर्म मीडियम बॉलर, छिहत्तर इनिंग में छिहत्तर विकेट इनके नाम पे, रिसेंटली फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड ठीक है।
फिर क्या एम स्टिकेट, कुनमैन और मिस स्वेप्सन आते हैं, जिसमें स्टिकेट और स्वेप्सन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे और स्टिकेट के हेड टू हेड रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छे हैं, स्वेप्सन के हेड टू हेड रिकॉर्ड उतने अच्छे नहीं है, ठीक है। इंपॉर्टेंस की बात करें तो स्टिकेट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है सीन एबॉट के पास सबसे बढ़िया जो स्ट्राइक रेट बनता है बॉलर्स में वो एम स्टिकेट का बनता है, यानी सबसे कम गेंदों में ज़्यादा से ज़्यादा विकेट ले जाने की कैपेसिटी स्टिकेट में है इनकी टीम से। बेंच में अगर हम बात करें तो जेवियर बार्लेट है, इनका थोड़ा सा स्ट्राइक रेट खराब है और इनका हेड टू हेड रिकॉर्ड भी अच्छा नहीं है, तो चांस इनको थोड़ा सा कम मिल रहा है। एक्स फैक्टर में आपको देख सकते हैं टॉम कूपर है, लियाम गुथरे हैं, लेचन पेफर है, विल प्रेस्टवेज है, पैडी डूली है और नेथन मैक्सोनी स्क्वाड में है भी, एक स्क्वाड में, एक में नहीं भी है, तो खेलने के चांसेस कम ही है। स्टेट मैंने लिख दी है। डेथ ओवर्स की बात करें तो देखिए सबसे पहले हम इसी टीम की बात कर लेते हैं। डेथ ओवर में बॉलिंग कौन करेगा हीट की तरफ से, एक तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है और मेन प्लेयर इनका है एम स्टिकेट, ये डेथ में कंफर्म गेंदबाजी करता है। इसके साथ जो इनका साथ दे सकते हैं, एक तो नेसर हो गए, एक बाजली हो गए, इनमें से दो में से कोई भी एक प्लेयर आपको डेथ में गेंदबाजी करते हुआ दिखेगा स्टिकेट के साथ, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं सिक्सर्स की टीम पे। सिक्सर्स की टीम थोड़े से एक्सपेरिमेंट कर रही है, कभी-कभी इनके मेन बॉलर जो है कम ओवर कर रहे हैं, जैसे सीन एबॉट हैं, प्रॉपर डेथ गेंदबाज हैं बट नहीं कर रहे, कभी ड्वार्शियस कर रहे हैं और कभी आप देखेंगे हेडन केयर कर रहे हैं, ये लगभग, और कभी-कभी तो क्रिश्चियन भी आ जाते हैं डेथ में बॉलिंग करने, तो दिक्कत होती है जब भी सिक्सर्स की टीम खेलती है तो डेथ ओवर्स की हमेशा दिक्कत है। कभी-कभी आप देखेंगे डैन क्रिश्चियन भी जाएंगे अठारहवां उन्नीसवां ओवर करने, कभी-कभी हेडन केयर भी आते हैं, सीन एबॉट भी दिखते हैं और बेन ड्वार्शियस भी दिखते हैं। तो मैं आपको यही बोलूँगा इन चारों को ही पिक कर लीजिए, क्योंकि सिक्सर्स अगेन स्ट्रॉन्ग ही है, मार्नस ज़रूर टीम में आ गए बट वो अकेले क्या कर लेंगे, Brisbane Heat वैसे ही बहुत ख़राब खेल रही है। इसके बाद हम बात करते हैं, ये तो मैंने आपको डेथ ओवर्स का अंदाज़ा दे दिया, सब चीज़ें बता दी। अब हम टॉप पिक्स की बात करेंगे। सो मैक्स ब्रायंट देखिए टॉप पिक्स तो हैं बट वही है थोड़ा सा मजबूरी की वजह से, क्योंकि बैटिंग सेक्शन में ना ज़्यादा ऑप्शन अवेलेबल है नहीं। आपके पास दो ऑप्शन तो अच्छे होंगे, एक आपको क्रिस लिन मिल जाने वहाँ से और एक और अच्छा बैट्समैन मिलेगा वहाँ से, बट जो तीसरा बैट्समैन होगा उसमें डी हक्स की ऑप्शन रहेगी और मैक्स ब्रायंट की रहेगी। डी हक्स का फॉर्म बहुत ख़राब है इस सीजन में, तो लोग ब्रायंट के साथ ही जाना पसंद करेंगे। मोजिस अच्छा खेलते हैं, इनको आप ट्राई करिए, इनके प्लेयर बैटल देखेंगे तो बॉलर्स के सामने अच्छा करते हैं, जब जब हीट के बॉलर के सामने खेलते हैं काफ़ी पिटाई लगाते हैं। बाजली आपको डबल ड्यूटीज़ करके देंगे, क्रिश्चियन भी डबल ड्यूटीज़ करके देंगे, स्टिकेट टीम के मेन बॉलर हैं। यहाँ पे सीन एबॉट का नाम लिखना भूल गया, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। केयर भी इंपॉर्टेंट है, लगभग आठ मैच लगातार खेले अभी तक बिग बैश के नौ, आठ नौ मैच में हर बार विकेट है। फिलिपी का भी हेड टू हेड इस वेन्यू पे काफ़ी अच्छा है, मतलब इस वेन्यू पे जो खेले पचास रन प्रति मैच के हिसाब से, तो ये भी टॉप पिक रहेंगे। यहाँ सीन एबॉट का नाम और लिख लीजिएगा टॉप पिक्स में। कप्तानी वाइस कप्तानी की बात करें तो मेरे कप्तान वाइस कप्तान क्या होंगे, यहाँ पे मैंने मेन प्लेयर का तो नाम ही नहीं लिखा, तो सबसे पहले उसका नाम लिख देता हूँ क्योंकि वही मेरा कैप्टन रहने वाला है, मार्नस लैबुशैगन या लैबुशैगन, जो बोलना है बोल लीजिए, बोलने से कुछ नहीं होता है। और सॉरी, सो कैप्टनसी लाबुशैगन को दूंगा मैं। और वाइस कैप्टनसी की बात करेंगे तो एक फिलिपी अच्छे ऑप्शन है, क्रिस लिन पर उतना भरोसा नहीं कर पा रहा हूँ, क्रिश्चियन पे भी उतना भरोसा नहीं कर पा रहा हूँ, सीन एबॉट के हेड टू हेड बहुत अच्छे हैं तो इनको वाइस कप्तान कर सकते हैं। लाबुशैगन तो कैप्टन रहेंगे रहेंगे, वाइस कैप्टन अपना खुद आपको डिसाइड करना पड़ेगा। अब जल्दी से हम टीम्स देख लेते हैं दोनों ही प्लेटफॉर्म से, Vision11 पे भी Dream11 पे भी। I hope stat आपको काफ़ी पसंद आ रहे होंगे, मैं फुल स्टैट आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, तो यार वीडियो पे लाइक ज़रूर कर देना और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। अब जल्दी से टीम बना लेते हैं।
सो गाइस, सबसे पहले आपको Vision11 की टीम देता हूं, जहां पे लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट चलते रहते हैं Big Bash League में और कबड्डी मैचेस में भी, इसलिए आप लीडर बोर्ड के सारे कॉन्टेस्ट यहां पे ज्वाइन करते रहिए। जैसे आप Vision11 पर रजिस्टर करेंगे, नीचे मैंने लिंक तो दे दिया है Vision11 का, वहां से ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। जब आप रजिस्टर करें तो रेफर कोड में FX लगा दीजिएगा। जैसे ही आप FX refer code लगा के साइन अप यहाँ पे करेंगे, आपके अकाउंट में तीन सौ रुपये का बोनस ऑटोमेटिकली आ जाएगा, क्योंकि आप FX फैमिली का हिस्सा बन जाएंगे और FX refer code use करने वालों को तीन सौ रुपये का बोनस स्टार्टिंग में मिल जाता है। साथ ही साथ ऑफर्स भी आगे मिलते रहते हैं। अभी ऑफर क्या चल रहा है? अभी ऑफर यही चल रहा है कि फर्स्ट डिपॉजिट पे सौ परसेंट का कैश बोनस है। तो फर्स्ट डिपॉजिट अपना थोड़ा सा बड़ा कीजिएगा ताकि आपके अकाउंट में मैक्सिमम कैश बोनस जो है वो आ जाए, फिर उसका यूज़ आप लाइफ टाइम कर सकते हैं। ठीक है, तो जल्दी से आइए Vision11 पे, रेफर कोड FX लगाइए और फर्स्ट डिपॉजिट बड़ा करिए। अब जल्दी से हम टीम देखते हैं इस मैच की क्या रहने वाली है Vision11 पे। सो गाइज, ये मेरी कुछ टीम बनी है। सबसे पहले मैंने कैप्टन रखा है लाबू शैगन को, जो कि ऑलराउंडर सेक्शन से सबसे बढ़िया पिक होंगे इस मैच के लिए। लोगों ने पिक नहीं करा क्योंकि शायद उनको न्यूज़ नहीं होगी, अगर खेलेंगे तो इनसे बेटर ऑप्शन कोई कप्तानी की है नहीं। वाइस कप्तानी मैंने अबॉट को दी है, हर मैच में दो दो तीन तीन विकेट निकाली है, हेड टू हेड में बहुत ही तगड़ा रिकॉर्ड है, बस इसलिए वाइस कप्तान बना रहा हूँ। बाकी आप अपने हिसाब से भी वाइस कप्तान रख सकते हैं। फिलिपी को मैंने टीम में पिक करा है, बेन डकेट को पिक नहीं करा। आप चाहें तो बेन डकेट को क्रिश्चियन की जगह पे पिक कर सकते हैं। डकेट वही है, बैटिंग से परफॉर्म करके दे सकते हैं। क्रिश्चियन जो है कभी-कभी बॉलिंग भी करने आ जाते हैं, तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो मैं थोड़ा सा क्रिश्चियन के साथ गया हूँ, आप डकेट के साथ जा सकते हैं। बैटिंग सेक्शन में मैंने मॉरिस हैंडिस को लिया है। ब्रायंट का अगेन मैंने आपको बताया था, मैं उतना लेना तो नहीं हूँ, उतना कन्विंस तो नहीं हूँ उनके साथ, एक मैच के परफॉर्मेंस से मैं प्लेयर्स को पिक नहीं करता, बट वही है कि ऑप्शन क्या है आपके पास। एक डैनियल हक्स पड़े हैं, उनको लेने की इच्छा है नहीं, तो फिर मुझे ब्रायंट को ही लेना पड़ा। बाकी क्रिस मेरी टीम में डायरेक्ट एंट्री करेंगे। बॉलिंग में मैंने हेडन केयर को लिया है, ड्वार्चेस को लिया है, नेथन लियोन को भी इवन कंसीडर करा है और स्टेकट को लिया है। आप चाहें तो नेथन लियोन की जगह पे स्वेप्सन को भी ले सकते हैं, वो भी काफ़ी बढ़िया पिक आपके लिए हो सकते हैं इस मैच में, या फिर बाजली को भी कंसीडर कर सकते हैं। थोड़ा सा ये चेंज मैं अपने हिसाब से करूंगा, आपको बता दूंगा। सेकंड बॉलिंग के केस में मेरी टीम में तकरीबन नेथन लियोन कंफर्म है। फर्स्ट बॉलिंग के केस में मैं किसी और प्लेयर को भी ट्राई कर सकता हूं। ठीक है, अभी फिलहाल के मेरी ये टीम है, इसमें कोई बदलाव होगा तो टेलीग्राम पे आपको बता ही दूंगा। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया होता है, तो वहां से हमें ज्वाइन कर लीजिएगा, या फिर कमेंट सेक्शन में भी सबसे ऊपर मैं अपने कमेंट को पिन कर देता हूं, वहां से भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे Fantasy Xpress हमारा टेलीग्राम चैनल का नेम है, बट ज्वाइन आप लिंक के थ्रू ही करिएगा जो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में दिया है, वरना आप गलत चैनल से ज्वाइन हो जाएंगे। तो ये है मेरी ड्रीम Vision11 की टीम। अब Dream11 की टीम देख लेते हैं। सो गाइस, यहाँ भी मेरी सेम ही टीम है, इसमें कोई बदलाव नहीं है, क्रेडिट का कोई इशू नहीं है। तो सेम जो मैंने आपको टीम Vision11 पे दी थी वही सेम टीम मैं आपको Dream11 पे भी दे रहा हूँ, बट ध्यान रखिए लाइनअप टॉस के हिसाब से चेंजेस होंगे। ठीक है, चेंजेस होंगे ही होंगे। और कैप्टनसी की मैंने ऑप्शन क्यों मानस दी है, क्योंकि आपको पता है बैटिंग में तीन पे आएंगे, बहुत सॉलिड बैटिंग करते हैं, भले टीम इनकी वीक चल रही है, बट ये प्लेयर जो है दोनों टीमों में सबसे बढ़िया बैट्समैन है, टेक्निकली बहुत स्ट्रांग है, और जो प्लेयर टेस्ट क्रिकेट में बड़े बड़े स्कोर करता है समझ जाया करो वो कितना अच्छे लेवल का प्लेयर होता है। ठीक है, तो ये स्कोर करेंगे, प्लस ये बॉलिंग भी करेंगे, इसलिए कप्तान बेस्ट है। वाइस कप्तान आपको खुद ही चूज करना चाहिए मेरे हिसाब से, बट मैंने हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हुए सीन अबॉट को भी फिलहाल वाइस कप्तान अपना बना दिया है। बाकी टीम बढ़िया है। नेथन लियोन की जगह पे कुछ चाहो चेंज करना, जैसे जेम्स बाजली वगैरह लेना चाहो या एम स्वेप्सन लेना चाहो तो ले सकते हो। बाकी टीम सब बढ़िया है, थोड़ा बहुत चेंज अपने हिसाब से भी करिएगा। और कप्तान वाइस कप्तान मेरे हिसाब से यही बेटर है। कोई अपडेट होगा तो टेलीग्राम पे बता दूंगा, जिसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट सेक्शन में पिन है। अब वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, बहुत एफर्ट्स आपके लिए लगते हैं। अभी तो आवाज़ भी नहीं निकल रही, थोड़ी सी दिक्कत चल रही है, सो धीरे धीरे वो भी ठीक हो जाएगी। आप लोग बस सपोर्ट करते रहिए, आपके लाइक्स और शेयर रुकने नहीं चाहिए। और अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, अपने फ्रेंड्स साथ शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।